हेलो फ्रेंट्स में हम पार्क परेल और आप देखरें टैकावनली चैनल और आज के वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि आपके Android स्मार्टफोन के अंदर कस्टम रूम कैसे इंस्टॉल की जाए तो चलिए देरी नहीं करते हैं और देखते हैं कि यह एक अस्टम रूम कैसे इंस्टॉल होती है सबसे परले क्रोम उपन कीजिए या फिर आपको कोई भी ब्राजर उपन कीजिए उसमें जाके लिखिए your phone well file do गा उसे एंटर कीजिए तो यह एक ऐसी वेब साइट यहां पर आपको सभी स्मार्टफॉन के फामर्ट मिल जाएंगे सारी कंपनी इसके जो कि आज चल रही है मार्केट में तो आपको अपना form we're search करने जैसे कि मेरा formwork है तो मैं अपना firmware लिखूँगा जो relay math देंट दूंगा तो जब मैं इसको एंटर दूंगा तो यह सर्च करेगा और मुझे यहाँ पर grow के तीन firmware दिखा रहा है तो मुझे अपना चूजकरना और यहां पर आपको दिखाएगा उसका डाउनलोड लिंक तो यहां पर दो टैप की लिंक है Samsung A-Level Only और Hynix भी लेवल Only आप कोई भी एक Link को क्लिक कर सकते हैं या आपको एक ड्राइव पे ले जाएगा और आपको पर आपके डाउनलोड ऐन्यवे को क्लिक करना इसे कि यह रॉम है जो आपके computer में install हो जाएगी इस्तॉल तो नहीं बट डाउनलोड हो जाएगी तो यह जब तक डाउनलोड जैसे कि मैंने अभी तक डाउनलोड करके रखे तो मैं इसे से इंस्टॉल करना है पर ही मैं आपको दिखाने वाला लाइव तो मैं उस फोल्डर को उपन करूंगा एक्स्ट्रैक करके और मैं सबसे पहले जाओंगा बाद ड्राइवर सेक्शन में तो कि आपको एंडरोड के ड्राइवर इंस्टॉल करने बढ़ेंगे तो यहां पर एडी भी सेट अप लिखा है उस पर डबल क्लिक कीजिए तो यह आपको एक एड्मिस्ट्रेटर कमांड प्रोम में लेके जाए जहां पर आपको वाई लिखना और एंटर देना है दूसरी बार वाई लिखना एंटर देना है और आपको तीसरी बार भी वाई लिखना है और एंटर देना है तो यह अपने आप एक सेट अप ओपन करेगा उसको आपको नेक्स देना है और यह अपने आप फिनिश कर देगा और फिर यह आपको वापिस आपकी विंडो पे ले जाएगा तो यहाँ पर आपको आपको second चीज यह करने है कि आपको flash tool नाम का folder उसको open करना है और वहाँ पर flash tool की जो application है मैं आपको अच्छा view में दिखाऊंगा flash underscore tool लिखा इस पर double click कीजिए यहाँ आपको एक window open करके देगा जो कि flash tool है और यहाँ पर आपको scatter loading का option है वो select करना है यहाँ पर जो file दी हुई है वो formware नाम के folder के अंदर होगी जो कि zip file में आएगी और यहाँ पर mt6572 android scatter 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 का जो पीछे लिखा होते scatter name का जो भी आपको file दिखाए उसको आप क्लिक कर दीजिए उसको open करेंगे तो आपको बहुत सारी फाइल यहाँ पर लोड हुई दिखा रही है और इसको आपको download button दिख रहा है उसको आपको क्लिक करना है यह क्लिक करने के बाद आपका जो smartphone है उसको आपको switch off कर देना है और आपको इसको USB cable से connect करना है PC के साथ और आपको जो करना है वह बाद में है कि minus button या plus button को आपको एक बर दबाना है तो इससे यह होगा कि आपका जो phone है वो इसको detect हो जाएगा computer को तो मैं यहां पर दबा रहो minus button और यह connect हो चुका है मेरा phone अब देख सकते हैं यहां पर जो file transfer start हो चुका है तो यह आपको लगेगा 2-3 minute तो यह मैं यहां पर थोड़ा सा skip हो चुका है और यहां पर 93% complete हो चुका है 100% पर आ जाएगा और आपकी जो रोम है वो install हो जाएगी तो मैं recommend करता हूं कि आपकी जो custom ROM है वो install होने के बाद आपको phone को start करना है अगर आपने battery remove की है तो यह दिखे यहां पर यह install हो चुकी है तो ऐसा green color का circle आपको दिख जाएगा तो आपको इसको cancel कर देना है क्लोज कर देना है और आपको सारी windows क्लोज करने तो कर सकते क्योंकि अभी आपकी customer में वो install हो चुकी है तो अब आपको computer से कोई काम नहीं होगा और आपको अपने phone के पास जाना है उसके अंदर battery अगर आपने remove की है तो battery को लगाना है फिर से और उसको start करना है तो आप ऐसे अपने जो phone है उसमे customer home पाएंगे और अगर आपको समझ नहीं आया है तो आप इसके जो webpage जो कि मैंने पहले ही बताया था उस पर आपको how to लिखा हुआ है आपको उसे कैसे इंस्टॉल करना वो भी बताया हुआ है तो यह था हमारा आज का tech tutorial तो मुझे लगता है आपको सब आपको समझ आ गया होगा कि आपके android smartphone में customer home कैसे install करनी है अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा है अगर आपको यूसफूल हुआ है तो प्लीज इसे like किजिए share किजिए अपने friends को बताए कि customer home कैसे install होती है और subscribe बना मत भूलिए नीचर लाल बडिन को ज़रूर अबार दीजिए and keep watching tech only